राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन bhilai निगम को मिली ज़िम्मेदारी मतदाता जागरूकता को बखूबी पूरा किया जा रहा है। इसी परिप्रेक्ष्य में 31 अक्टूबर को खुर्सीपार के श्री राम चौक स्थित भवन में एनयूएलएम द्वारा मेहंदी प्रतियोगिता आयोजित की गई, जिसका विषय निर्वाचन रहा।
सत्रह नवंबर को होने जा रहे विधानसभा चुनाव के लिए राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन को एक अहम जिम्मेदारी सौंपी गई है, जिसके तहत अलग अलग विधाओं से मतदाताओं को शत प्रतिशत मतदान के लिए जागरूक करना है। इसी परिप्रेक्ष्य में bhilai क्षेत्र अंतर्गत राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन अपने कार्य को बखूबी अंजाम दे रही है। इकतीस अक्टूबर को इसी अभियान के तहत महिलाओं की मेहंदी प्रतियोगिता आयोजित की गई, जिसका विषय निर्वाचन था। इस प्रतियोगिता में महिला समूह की महिलाओं ने एक दूसरे के हाथों पर निर्वाचन विषय को लेकर एक से बढ़कर एक मेहंदी के डिजाइन बनाए और इन डिजाइनों के माध्यम से मतदाताओं को जागरूक करने का प्रयास किया गया। राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन bhilai निगम के मिशन मैनेजर अमन पटले ने मतदाता जागरूकता अभियान के तहत निर्वाचन विषय को लेकर कराए गए मेहंदी प्रतियोगिता की जानकारी दी और बताया कि मतदान के पहले तक यह अभियान लगातार जारी रहेगा और विभिन्न तरीकों से मतदाताओं को शत प्रतिशत मतदान के लिए जागरूक किया जाएगा।
आज विशेष तो पहले हम लोग ने मेहंदी कंपटीशन रखा है, जिसका विषय हम लोग ने निर्वाचन रखा है। आप अपने हाथ में किस प्र, किस प्रकार का आप डिज़ाइन बना सकते हैं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जागरूक होंगे। उसमें हम लोग ने सी ओ सी आर पी की मदद से स्व सहायता समूह की महिलाओं को बुलाकर जो अच्छा मेहंदी बनाते हैं उनका कंपटीशन किया है। फ़िलहाल यहाँ पे पचास से साठ लोगों ने भाग लिया है। जी, इसके अलावा हम लोग ने मानव श्रृंखला और मशाल रैली, साथ में रंगोली कंपटीशन का भी सोचा है, जो अब हम कुछ दिनों में करेंगे। पुरस्कार कैश प्राइज़ प्राप्त होगा, वो अब हम जितना देंगे अब देखा जाएगा वो तो, और एज अ सर्टिफिकेट भी हम उनको देंगे।
शहरी राष्ट्रीय आजीविका मिशन नित नए और अनोखे तरीकों से इस बार मतदाताओं को जागरूक करता नजर आ रहा है। मतदान होने के पश्चात यह देखना होगा कि इस बार bhilai निगम क्षेत्र अंतर्गत मतदान का प्रतिशत क्या रहता है। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.